असलोब लेकूम माईनेव जावित इकवालएवन एटूड़र्ट के सीरीज में मैं चौती रिकॉर्डिंग करूंगा इससे पहले की रिकॉर्डिंग करूंगा इंट्रोडक्षण और कनेक्शन इस्ट्रिंग्स और सिल्ग की करवाये थी लेगिन इन लाइन की यूरी पर काम के लिए टी विल स्टूइट्स के नाम से तो एक तो मरी लाइन क्यूरी होती जिसमें हम इसके अमान यह डॉप्टर के कंस्ट्रक्टर में तो एक तरीका है लेकिन अगर इसे प्रोफेशनल प्रोफेशनल वे देखा जाए और फास्ट आउटपूट के लिए इस लिहाज से त सब्सक्राइब होता है जो बनता ऊसी वे कंपाकिल करने की जरुदि इसलिए को अपर तक अबारुबट ऐघना करना पड़ता सल यह यह Uh क्योंकि एसको सर्फर के अंदर ही बनता है तो इसको सर्फर की से कोड़ी पिसको एंपलीमर्ट हो जाती है तो इस अवाले से जो है वह मैं इन-लाइन क्यूरी के जगा आप में स्टोर पॉसियों करूं गा आगे हम फर्दर सारा कम भी करेंगे वह स्ट्रस्विने समझाने के ल और रगएती अगर हम इसके लिए बनाना चाहते हैं तो س्टोर प्रोसीजanners बिनाने के लिए जा तरीक़ होता है आप यहां में वे नियु क्यूरी पर आके चयोरी की करनाम डे दो और प्रेंश के बाद बनें क्यूरी पकर दे सकता है अगर थोड़ी बहुत आपको नॉलिज्ज ये क्यूरीज लिख सकते हैं तो बेतर है कि आप यहां पर आके काम करें तो इस ट्रोपोसे बनाने के लिए मैं जो कमाड होती है वह होती है क्रियेट प्रोसीजर और फिर हम जो है प्रोसीजर का स्ट्रोपोसे कर नाम देद हो तो सिंबल अगर हम सिलैक की क्यूरी लगाना चाहते हैं तो यहां हमने क्या सेलैक्ट स्टैरिक फ्राम टी बी एल स्टूडेंट जो मिरे टेबल का नाम है अच्छा अब अगर मैं इसको एक्जिक्यूट करूंगा तो इसमतलब है यह हमारा स्टूर पोसीजर अज़रूर इसका कीवड लगा दे है अब देखिए आपके पास एक्जिक्वड होगिए ईस करने के बाद क्यूरी लगा जाती है वह मैं आप मिस्टे कर तो आपका श्टूर पोसीर एक्जिक्यूट हो गया है ऐसके पास क्यूरी लगा दी है तो अब यह जब मुझे और सि कर लोंगा तो से रिकॉर्ड हमारे फैच हो जाएंगा दूसरा दरीका दूसरा एक स्टोपरसी में मैं बनाना चाहता हूं मैंने का क्रियेट प्रोसीजर हमें फॉर एक्जेमबल लाइक की क्यूरी के लिए बनाना चाहता हूं जिसा में लास्टा भी किया था लेकिए वह इन से करना चाहता हूं तो मैंने का क्रियेट प्रोसीजर और मैंने का शू एस्टी डी हमने का नाम देदी है इसको बनाए अब चुक्छिए मुझे यहां पे नेम के साथ मुझे फिल्टर करवाना है तो मुझे लाज़ी बात है कि नेम का मुझे पैरामीटर भी चाहिए होगा और इस पैरामीटर में का किन्ट्रोल के साथ पास करूंगा तो पिर हम यहां पे एक बनाते हैं पैरामीटर के लाता है एड़ रहट का साइन इस पर वसके लिए यूज होता है इसके बापने कोई भी बना दिया फोर्जा मैंने किसी एन के नाम से मैंने एक बना दिया अब यह बनाते हैं तो यहां जो टाइप होती है जिसे यहां पर भी देनी पड़ती है अब अगर मैं जैसे यहां पर टेबल था इसे में बस कॉलम था एस नेम का यह जाता हूं कि यह जो है मुझे इससे फिल्टर करवाना चाहता हूं लाइकी कुरी में S NM से लगा हूँ, पहला करेक्टर दूसरा करेक्टर जो ने से पहले अभी जस्ट रमने जो ट्रेंडिंग दी थी मेसिस दी तो में इससे समझाई थी और वहा मैंने मैं एक एन्बर चार और यद फेने पढ़ने है किला स्धा में नबर और देने बढ़ते हैं तो मैं यह पास कर दूँगा तो मैंने का फोटी देता हूँ यह जरूरुश नहीं कि वहाँ पर आगा मैंने 50 रख़ां तो 50 रख़िए उससे कोई फर्रग निपरता लेगिन यह ता तो मैंने यहां पर 40 केरेक्टर पास कर दी है हमें क्यूरी लगाना चाहते हो मैंने का एस मैंने वही लगा दे हमने का सिलेक्ट तमाम रिकॉर्ड चाहिए इस टेरिक फरॉम टीवी एल स्टूडेट हमने का वियर एस ने हमने का लाइक अड़् रेट एन और हमें पता है प्रफाइन देदी है अब इतना एरिये को जो बना जाता हूं कि हो इ अब यह पूरी अप्लिकेशन हमारी स्टोर प्रोसिडर पर चलेगी इसी में हम रिपॉर्टिंग भी करेंगे इंसेट अपडेट इलीट का ऑपरेशन भी करेंगे तो फिर मैं इसके लिए नहीं अप्लिकेशन मना रहा हूँ तो राइट क्लिक करके सबसे पहले मैं यहां पर करूंगा क्योंकि मैं एप्लिकेशन कॉन्फिक्ट फाइल में कनेक्शन इस्टिंग मना करना चाहता हूँ फिर मैं एड रेफरेंस करेंगे जिए हमें पहले पर समझा चुका आपको कि हमें कॉन्फिजेशन की लाइबरेरी जहां पर एड करनी पड़ती है जब हम इसको इसका मैं आपको पहले भी बात समझा चुकों कि अगर मुझे कनेक्शन इस्टिंग में कोई भी चेंजिंग करनी पड़ी तो इस एप्लिकेशन में मुझे वन टाइम यहां पर चेंज करना पड़ेगा अगर मैं हर पेज पर कनेक्शन इस्टिंग दूँगा तो अगर सो प स्टिंग देटा सूर्स नाम डाट है मेरे पास यह मैं समझा चुक हूं पहले इनिशियल कैटालोग और पर मैं डिव ड़का नाम देता हूं मैंने का डिवी रफ मेरा डीटाबिस का नाम है तो यूजर आईडी मैं दे दिया ऐससे और पर हमने एक पासवर्ड एक्वल टू यहां पर पास करना है तो यहां पर पास करना पड़ता है हमने कनेक्शन इस्टिंग मना लिए है अब मैं इसको वहां पर कॉल करना चाहता हूं वही पुराने स्टैप है हमने यहां पर आके सबसे पहले दे लाइबरेरी कॉल की तो हमने का सिस्टम .da.dat.सकुल क्लाइंट के प्रफू क्वार्ड क्लासें की सारी क्लास्स चाहिए लिए पर इसक मैंन क्लास में क्लास रहता है तो आस्केल क्लाइन की लाइबरी से मिलती है। हम कनेक्शन इस टे एप्लिकेशन कांटी फैल को कॉल करना जाते हैं। हमने का सिस्ट्रम.configuration की लाइबरी दे हम कॉल करेंगे। में लाइबरी के अगेंस्ट में हमें क्या करूँगा एसक्वल कनेक्शन की लास बनाओंगा. अबने का स्कॉल कनेक्शन में गुलोबल इडिय में काम कर रहा हूं, मैंने अबजिक्ट बनाए कौन के नाम से या किसी भी नाम से बना लें. और यहां भी आगे हमने का नाम पास कर दिया है तो अब मैं यहां भी कनेक्शन इस्टिंग में पास कर दी अब मेरी अप्लिकेशन कॉंद भी फैल इससे कनेक्ट हो गई है अब मैं स्टोर पोसिजर को यूज करते हैं में रिकॉर्ड फैच करवाना चाहता हूं मैं चाहता हूं के मेरी ग्रिट में पास करना चाहता हूं यहां पर और उस ग्रिट के अंदर जो है वह जैसे में पहले किया था लिगे इन लाइंज क्यूरी से किया था अब मैं यहां पर स्टोर पोसिजर करूंगा काम होई होगा जैसे data fetch करवाना चाहता हूँ और इस grid को मैं fill करवाना चाहता हूँ तो हम लोड इवंट पर आ जाते हैं अच्छा अब एक दो बातों का ख्याल रखेंगा देखें जब हम store procedure उस करते हैं तो हमें क्या क्या चाहिए होता है नमबर वन हमें लाइबरी चाहिए होती है system.data की पहली बात दूसरी बात store procedure बताने के लिए कि यह store procedure है आडाप्टर के पास कोई ऐसा method नहीं है जो यह शो कर सके कि यह store procedure है तो अगर मैं record को सी fetch करवाना चाहता हूँ तो पिर हमारे पास जो 24 होती है होती है SQL command की हम SQL command के तुरू जो है वो को बता सकते हैं store procedure दे सकते हैं और उसको भी बता सकते हैं कि यह store procedure है तो यहां पर फिर हमारे पास कि मैं disconnected architecture यूज करना चाहता हूँ तो फिर मुझे data set या data table फिल करना है ठीक हो कल लेंगे लेकिन adapter के तुरू नहीं कर सकते हैं फिर हमें SQL command के तुरू काम करना पड़ता है हमने SQL command की class का object बनाया अब यहां जहां मैं क्यूरी लगाता हूँ यहां मैं अपने store procedure का नाम दे देंगे यहां पर भी आगे अपने store procedure का नाम दिया और इसके बाद फिर हम यहां पर आके इसके दूसरे argument में constructor में हम connection string का object बता देंगे इसको अब यह बताना है कि यह store procedure है तो फिर मैपस क्या है हम इसको बताते हैं कि यह store procedure है अब यह मजबूरी है एडाप्टर के पास ऐसा कोई method नहीं है कि हम इसको बता सके कि यह हमारे पास store procedure है अब दूसरा तरीका अगर में पुराने वाले code पर आना चाहता हूं तो फिर तो अमर पर यह है कि हम SQL data adapter ले रहते हैं हमने का SQL data adapter इसका object बना दिया और नेट पर ज्यद्ध तर यही मैदर होता है और इसके argument पर हम CMD पास कर दे तो फिर हम यह connection देने की ज़रूत नहीं है पिर हमने data table यह data set ले लिया और उसका object बना दिया और पिर data adapter से हमने फिल करा दिया data table को तो वही कोड है जो पराना सारा कोड है और पिर इसके बाद हमने grid में देना हमने का grid view one dot data source equal to हमने कह दिया डीडे तो फरक क्या है सारी चीज़े वही है यहां मैं SQL command लिया यहां तक से तो हमने last class पर किया था और पिर SQL command की तो हमने store procedure बता कि और उस SQL command को जो object था वो हमने adapter के constructor में पास कर दिया तो यहां से वह adapter यह object को लेगा और वहां से store procedure लेगा है कि store procedure है और दिन हमारा record को fetch करवा देगा बागी सारी चीज़े वही है लेकिन store procedure के लिए जो changing करना नहीं पड़ती है मैंने आपको यहां पर समझा दिया अब जिसे मेरा form load होता है तो मेरे रिकॉर्ड इसमें आ गया ठीक है आद नमबर एसने मैंसे अपने हमाँ बाकी में खाली बड़ा हो data तो मेरे पस यह आ गया अच्छा एक तो तरीका यह था मैं data table मैंने यूज़ किया और उसके लिए मैं आडॉप्टर भी यूज़ किया लास्टाइब मैंने एक बात बताई थी है अगर मैं अडॉप्टर नहीं यूज़ करना चाहता हूं मैं अगर SQL कमांड के थू डेड़ को फिल करवाना चाहता हूं तो उसका भी एक solution है वो कैसे होता है उसका तरीका भी मैं लास्टाइम इस बताया था मैं दुबारा रिपी बनाया और फिर SQL CMD जिसके पास SQL कमांड को अबजेक्ट था डॉट एक्जीक्यूट डॉट रीडर के जरी से हमें इसको एक्जीक्यूट करा दिया ठीक है यह मैं लास्टाइम भी किया था अब मेरे पास जो रास्ता है रीडर जो के हमारे विससे SQL कमांड के थूरू जो है एक्सीक्यूट होता है और रीड करता है तो अब मैं जोकर data devil का object dt है तो मैं फिर dt को fill कर रहा हूंगा dt.load और यह जो लोड होता है वो होता है reader के objects है देखें जैसे मैंने किया तो मुझे कहता है data reader का object बताओ ठीक है तो यहां से यह भी तरीका है हमने यहां पर जो DR बनाया था मैंने इसको sign कर दिया तो इस तरह से भी हम काम कर सकते हैं और पिर हमने connection को close कर दिया तो यह मैं किया था मैं वो भी यहां implement करना चाहता हूं तो फिर आपने simple सा जो है वो जैसे हमने यहां पर एक टेक बॉक्स लिया और मैं चाहता हूं इस टेक बॉक्स पर रहते वे इसके event पर मैं like security लगाना चाहता हूं ना जैसे हमने last time भी किया था लेगी वह इन लाइन भी किया था तो हम store procedure कर रहा है इस फरक से कितना ही है भागी सारा code वही है तो उसका event लूगा टेक बॉक्स का chain event ले ले लेंगे हम लोग और फिर यहां पर आके हम सारा code वही मैंने last time भी कॉपी किया था मैं अभी भी कॉपी कर रहा हूं मैंने copy कर दिया है और यहां पर आके अपना store procedure हम चेंज करेंगे हमने लाइक की कुरी के लिए बनाया था वो यह बनाया था यह मैं इसको assign कर दूंगा store procedure को सारी चीज़े वही होंगी इससे हम में parameter देना पड़ेगा आप देखें यहां पे हमने parameter बनाया था N के नाम से एक बाद जाए रखिएगा का store procedure जबी भी हम कोई भी implement करते हैं तो जो आपने parameter जिस नाम से वहां बनाया होगा उसी parameter को उसी नाम के parameter को आपने call भी करना जरूरी होता है तो हमने N के नाम से parameter बनाया है तो नाम हम उसी नाम से parameter को call करेंगे उसको value देंगे तो फिर यहां पर आके यह स्टोर फॉसियर बताने के बाद में आके हमने का cmd.parameters.addWithValue और यहां पर आके अपने उस parameter को नाम दूँगा मैंने का end के नाम से parameter जो मैंने वाँ बनाया है वह स्टोर फॉसियर में मैं यहां दूँगा और उसको फिर value देने के लिए कॉमा लगाना है और उसके दूसरे argument पर आना addWithValue के method का दूसरा argument जो हमसे object मांगता है नहीं control मांगता है तो मेरा जो control है वो है techbox one dot text हम यहां इसको assign कर देंगे तो सारा code वह जाएगा अब यह हो जाएगा text के event पे जब मेरा code लोड होगा तो load वाल अपना code अपना काम करेगा और जैसे ही मैं यहां पर आके मैं parameter पास करूंगा जैसे a के दाम से लगा a s तो कि a s वला आ गया a b a b वाले आ गए और मैंने के दिया a h h वाले आ गया a n a n वाले आ गया और अगर मैं यहां पर o select करूंगा तो वाले आ जाएंगे h तो यह लाइक की कुरिया हमारे पास यहां पर आसानी से implement filter हो गई हमने यहां आप इसको connect कर दिया तो यह दुनलों काम मैंने पहले अब आप डेट और डिलीट भी हम स्टोर पोसीर के दुरू कर रहा हूं इसी तरह के से मैं नेक्स थोरी देबर में रिकॉर्डिंग दूसरी करूंगा जिसमें मैं insert update और डिलीट भी हम स्टोर पोसीर के दुरू करेंगे और रिपोर्टिंग पर भी आएंगे ताकि आप काम करना हो तो मुश्किल ना हो तो साथ सब इसके बाद मैं लिंक पर और entities पर आऊंगा तो फिर नेक्स प्रेंगिम लगाती है